इस वीडियो में मैं आपको आश्टेलिया उपन 2018 के विनर्स की आसान ट्रिक्स बताऊंगा जिनसे आप एक्जाम्स में इन कोश्टिंस को बहुत ही एजिली अटेम्ट कर पाओ यह ऐसे कोश्टिंस एक्जाम्स में ज़रूर पूछे जाते हैं और आपको यह विडियो कैसा लगा हमें लास्ट में कमेंट में लिकर ज़रूर बताईए और इस वीडियो को जयाज जयादा लाइक और शेयर करें इसमें आपकी पहली ट्रिक है रोज कार में किस्से मिलने जाते हो जैसे कि आप देख रहे हो कि रोजर फैडर कार में कहीं पर जा रहे है तो कोई उनसे पूछता है कि रोज कार में किस्से मिलने जाते हो तो इसमें आपका रोज से आप याद करोगे मैंस सिंगल्स का खिताब जो कि रोजर फेडर ने जीता है तो मेंस से रोज से आप याद कर लोगे रोजर फेडर मेंस सिंगल्स और कार से याद करोगे आप वोमेंस सिंगल्स का खिताब जो कि कैरोलाइन वोजनिया की नहीं है आपका कार जो है कॉमन है दोनों में आपके टिरिक में भी और रुमेन सिंगल में पहले स्टार्टिंग के तीन अक्सर कर अन्फावैट से लिये गए हैं तो इससे आप याद करोगे कर से कैरोलाइन वोजनिया की तो आपने रोज कर में किसे मिलने जाते हैं रोज से रोजर फैडर और कार से केरोलाइन वोजनिया की और इसी के साथ रोजर फेडर का यह बीसवा ग्रेंड स्लैम था और रोजर फेडर मैंस सिंगल में सबसे अधिक ग्रेंड स्लैम जीतने वाले खिलाडी बन गए हैं और सेगिंड नमबर पर Grand Slam जीतने वाले खिलाड़ी है रफेल नडाल और इसी के साथ आपको एक बात और याद रखनी है कि 2017 का यानि पिछले साल का Australia Open भी Roger Federn ने जीता था और Australia Open के साथ उन्होंने Wimbledon भी जीता था यानि 2017 का Australia Open और Wimbledon दोनों Roger Federn ने जीते थे और French Open और US Open रफेल नडाल ने जीता था Next trick आपकी Chris मुसिबत के टाइम आता है जैसा कि आप देख रहे हो कि Chris जब भी कोई मुसिबत पढ़ती है उस टाइम आता है तो आप इस trick से याद करोगे Women's Doubles के खिताब और Women's Doubles के खिताब है Christina Miladinovic और Times Babos तो Chris से आप Christina याद करोगे और Time से Time तो आपको ये Women's कहीं पर भी Christina और Time Babos दिखाई दे यानि ये आपके Women's Doubles के खिताब है अगर आपको ऐसा option दिखाई दे तो आप इसको easily पैचान सकते हो आपकी next trick है गबर जब दोस्तों से मिलता है तो विस्की पीता है और विस्की पीने से लिवर खराब होता है तो इसमें आप पहला याद करोगे Mixed Double का जो की खिताब है Gabrilla, Debrow Whisky और Mate Pavick तो गबर से आप याद करोगे Gabrilla और विस्की से Debrow Whisky तो गबर और विस्की को आपने पूरा मिला दिया तो Gabrilla, Debrow Whisky आ गया और मिलता मिलता का मतलब होता है Mate Mate का मतलब मिलता तो मिलता से आप याद कर सकते हो Mate Pavick Second आप याद करोगे इसमें Mans Double का Mans Double का खिताब जीता है Oliver March ने और Mate Pavick ने आप लिवर से याद करोगे Oliver March और मिलता से आपका दुबार आ गया Mate Pavick तो इसमें आपका Mate Pavick दोनों में Common है Mixed Double में और Mans Double में याई अगर आपका Australia Open में Double का खिताब पूछा जाता है तो Mate Pavick आपका हर एक में आएगा ये Women's में तो आ नहीं सकता क्योंकि Mans में आ गया और Mixed Double में आ गया Movement में या आ नहीं सकता क्योंकि ये Man है तो Mate Pavick के साथ आपका दूसरा Option आप Match करोगे Mixed में आपके कोई दूसरी Woman ही मिलेगी तो Mate Pavick के साथ अगर कोई दूसरी Woman है तो आप Gabrilla यानि गबर और विस्की को आप डूंडोगे तो आपका Option आ जाएगा Gabrilla Debrowiski और Mate Pavick और Second Option अगर Mans Double का पूछा जाता है तो फिर आप Mate Pavick के साथ डूंडोगे Liver खराब होता है यानि Oliver March तो आपका Mate Pavick दोनों में Common रहेगा Mixed Double में भी और Mans Double में भी और Mixed में इसके साथ आजाएगा Gabrilla Debrowiski और Mans Double में आजाएगा Mate Pavick के साथ Oliver March Thank you guys for watching our video Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams और subscribe के साथ आप notification bell का भी बटन जरूर दबाए ताकि वीडियो अपलूड होते ही आप तक पहुंच जाए अब आप हमें Facebook लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं अमारा Facebook लिंक नीचे दिवा हुआ है आप इस पर जाकर हमें Facebook पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियो आप तक Facebook के दिवारब भी पहुंच सके